हेलो फ्रेंड आज मैं इस ताइब का बुलेन और लेजी डेजी का इस तरह से पूरा पैटर्न बनाने वाली हूं यह इस ताइब की पूरी मेरी पैटर्न बनेगी और इसके लिए मैंने यह मेरा सेमपल है और यहां पर मैंने इतना बना के रखा है यहां मैंने यहां के डायरेक्शन में थोड़े बड़े से बुलेन के फ्लावर बनाए है और यहां पर मैंने छोटे छोटे बनाए है इसमें मैंने सिर्फ डो ही कलर यूज किये है और और यहां पर मैं डार कलर का फ्लावर बनाऊंगी इसके लिए मैं यहां पर बीच में लाइट कल एक बीच में नॉट लगाएंगे और उसके आउसाइड पर हम पूरे 6 नॉट का सरकल बनाएंगे पूरी 6 नॉट का फ्रेंड सरकल बन गया है और यह मेरा सबसे बड़ा फ्लावर है पूरे सरकल का इतलिए मैं यहां पर डार्क पिंक शेट टीन राउंड बनाऊंगी अब यहां पर मैं डार्क फलर से पूरा बुलियन का एक सरकल बनाऊंगी अब इतना डिस्टेंस लेंगे और 10 टाइम मैंने रैप किया और यह बिल्कुल लूज हमारी बुलियन रहेगी अब हम यहां से इसके यहां पर निडल निकालेंगे और यहां से इतने लिस्टेंस का कि एक और बुलियन बनाएंगे इस तरह से अब यहां से वापिस अमल इस तरह से निडल निकालेंगी कि दस से बारा टेम्स प्रेंड्स मैंने रेपिंग किये हैं अब यहां पिए यह बुलियन में बनाऊंगी तो मरें यह वाला सरकल कम्प्लेट हो जाएगा इसलिए हमें यहां बीच में से इसकी निडल निकालनी है इस तरह से उसके बीच में हम हमारे बुलिन को सेट करेंगे इस तरह से यह हमारा एक सर्कल कॉंप्लीट हो गया अब उसके हम आउट सैट पे दूसरा सलकर बनाएंगे फ्रेंट सेकंड सरकल के लिए हम इतना बाहर से निकालनेंगे हमाई निदल और यहां टक हम हमारी बुलिन बनाएंगे फिर वापीस यहां से किस पर हम निकाल लेंगे इस तरह से हमने फॉस्त राउंड में यहां उसे साथ से हम बनाएंगे हमां सेकंड राउंड भी रहें हम गॉस्त राउंड लिए कि со छाउंड बनाएंगे हमारी आी selvня में यहां बनाएंगे couch Boulder अब यहां से यहां टका फ्रेंस हमां दिस्टन्स थोड़ा सा बढ़ गया है इसलिए हम इतने डिस्टन्स में दो बुलेन हमारी सेट करेंगे है कि अ कि यह मारा सेक्ड राउन अब मैं थर्ड राउन कंप्लीट करके दिखाती हूं तो यह मैंने थर्ड राउन भी पार कंप्लीट कर दिया है अब हम दोनों फ्लावर के बीच में इस तरह से लेजी डेजी बनाएंगे ताकि हमारा पूरा सरकल का जॉइनिंग अच्छे से हमें यह वाले कई बनाने से पेले इसका बीजे का लेशी डेजी फे उसका ठीक करना है हूँ है हमें फ्रें हमें में थोले छोटे बनाने ताक्या हमारे यह वाला कायों पे हम जुन लेजी डेजी करेंगे वहा से साथ से हमाई जीजाइन सेट हो जाए अब हम इस साइड से अब यह यह बहुर्त ज्यादा है तो हम तीन लीजीडेजी का आ लावर बनाएंगे बजल को यह सी हम प्रॉच बनाएंगे कि उस दोनों के बीच में से एक पूर कि इसी तरह से यहां पर भी हम बनाएंगे हमें बिल्कुल पास पास ही बनाना है फ्रेंड्स का हमें बीच में सिर्फ दो से टीन ही नौट बनानी है इसलिए हमें यहां पर हमारा गेप कम ही रखना होगा ताकि हमारा पूरा सरकल एक समान बन जाए यह हमारा हो गया डोनों साइड अब हम बीच में डोडो यलो कलर के ट्रेट से नौट लगाएंगे और अब हम यहां पर इस तरह से कव बनाएंगे तो फ्रिंज यहां पे डो ग्रीन है इसके लिए में बीच में लाइट ग्रीन से हमारा कव बनाऊंगी सबसे पहले में यहां पे सेंप स्टिट से पूरी हमारी दाली बनाऊंगी यहां पे इसके बाद हम यही से हमारा लेजी देजी बनाएंगे सबसे पहले हमें उपर एक बनाना है सेंटर में पिर हमें यहां पर क्रॉस बनाना है हमारा जो कव का सेफ है उसको हमें अच्छी तरह से मेंटेन करके ही लेजी देजी हमारा बनाना है उसी तरह से प्रेंद हम यहां पर डूसरी सेट भी बनाएंगे प्रेंद हमारा बनाएंगे प्रेंद हमारा बनाएंगे अब मैं यहां पर डार ग्रीन से बनाऊंगी यहां पर मैंने यह ग्रीन भी कंप्लिट कर दिया है यहां पर बीच में मैंने यलो नॉट भी बना दी है तो यह मेरा पूरा डिजाइन बनके तयार है आई होप आपको मेरा यह डिजाइन पसंद आया होगा प्रीज अपनी फैमिलर फ्रेंज कैसे सेर कीज़े और मैंने चैनल को सब्सक्राइब कीज़े ठेंक्यू कर दो